हेलो गाइस टेक्नो फाहद में आप लोग का स्वागत है तो दोस्तों काफी लोग के मेरे पास कमेंट आ रहे थे ज्यास्ट मनी हो चाहे वो एशडी भी फैनेशियल हो इसको लेकर जो भी बैंक के हो चाहे किसी भी बैंक से आपको जो भी आपने अगर मुरा टोरियम की फैसल मिला है मतलब 31 माई तक मिला है उसको बढ़ा दिया गया मिलकून जो आपका इन्ट्रेस लगता है वह अउसे ही लगता रहेगा कृष मैं सभी बैंकों को और जो है सभी financial company को एक सलह दी थी कि आप अपने customer से अभी तीन मैने तक 31 माई तक EMI ना लें जिस महुल को देखते विए जो lockdown चल ला इसमें काम वगरा हो नहीं रहा था तो इसको देखते विए लोगों को मतलब रहत थोड़ी मिल जाएगी कि उनको EMI नहीं देनी पड़ेगी 31 माई तक तब इसमें कहां तक हम लोगों का फाइदा है मतलब हम जो भी customer को ये फाइदा मिला है मतलब जो भी मोराटोरियम की facility मिली उसमें कहां तक हम लोगों का फाइदा है और कहां तक बैंक का फाइदा है तो इसमें अगर सही मानों में अगर देखेंगे आप तो आपको अपना फाइदा कुछ नहीं जादा खास नजर नहीं आएगा तो कि बैंको कहीं इसमें दे रही है तो उसमें आपसे interest rate आपके EMI पे ले रही है तो उसको मतलब वो कहीं से छोड़ने रही है तो मतलब अगर यूँ देखा जाए एक तरह से कोई रहत वगार नहीं अगर आप यूँ भी अगर EMI को जैसे कि आप bouncing करते हैं लेट करते हैं तो उस पर भी तो चार्ज Moratorium का मतलब यही होता है किसी चीज को टाल देना तो इस तरह से जैसे की EMI को आपको टाल देना 31 माई तक के टाल दिया गए तो इसका मतलब Moratorium होता है अब काफी लोग यह confused है कि यह principal amount और यह क्या होता है अब इसमें हम आपको एक example के तो पर बताते हैं तो आप समझ जाएग तो बारह हजार के लोन पर अगर आपको बारही महीने की आपको टनोवर मिल जाते हैं मतलब बारह मन का टनोवर मिल गया बारह हजार के लोन पर तो आपकी EMI कितनी आएगी एक हजार यह principal amount के हम बता रहे हैं यहां पर इंट्रेस अभी नहीं लगाया है तो यह आपकी एक EMI में हमें रिटन जो करना है वो 15,000 करना है तो मतलब यहां पर 3,000 रुपाय आपके इंट्रेस और जो प्रोसेसिंग फीस है यह सब मिला कि इनके 3,000 extra charges हो गए इसी को इंट्रेस जैसे की बोल लिए चाहे आप इंट्रेस बोल लिए चाहे कुछ भी बोल लिए तो इसी को ही इंट्रेस कहते हैं यह 3,000 को अब यह 12 महिने की जो EMI होगी उसी पर थोड़ा थोड़ा एड करेंगी इंट्रेस मतलब हर EMI पर आपका इंट्रेस रहता है अब यह 3,000 एकटा तो आपसे लेंगे नहीं यह EMI जो आपकी 12 महिने की बांगती है उसी में ही यह एड़ कर देंग तो अब यह मान लिए जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट था एक हजार क्योंकि एक हजार को 12 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो 12,000 का आपने लोन लिया था तो आपका इंट्रेस कितना लगा एक EMI पर 200 रुपए तभी तो यह मतलब हो गया 1250 रुपा आपको देना है क्योंकि मिला के यह कितने देना थे आपको एक हजार तो यह 200 रुपए जो इंट्रेस होता है यह आपका लगता रहेगा मतलब इसको समझीए अब आपको जो मुराटोरियम की फैसालिटी मिल लिए तो आपकी EMI पर जो इंट्रेस लग रहा है एक हजार रुपए जो आपकी EMI के हैं वो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है जो इनका इंट्रेस होगी है 200 रुपए वो आपका जो है लगता रहेगा जो मुराटोरियम की फैसालिटी अगर आप लेंगे जैसे कि जो है आपको मार्च अपरेल और माई यह तीन महीं तक यह फैसालिटी आपको मिलिए अब जिनका का आपका turnover होता है जिसने मन का उसी हिसाब से जितनी भी आपका interest होता है total क्योंकि यह interest rate जो अगर हम बताएंगे तो यह हर customer का अलग-अलग होता है क्योंकि अब आप एक ही company में अगर आप loan apply करेंगे तो अगर आपने apply किया तो आपका interest rate अलग होगा अगर किसी और ने किया amount हो गया क्योंकि एक हजार को 12 से multiply करेंगे तो बारा ही हजार होंगे वह आपका principal amount हो गया अब जो तीन हजार रुपए आपके जो होते हैं जो interest rate होता है जो interest इनका होता है तीन हजार उसको यह बारा महीने की EMI पर थोड़ा-थोड़ा हिस्सों में बाट देते हैं जैसे कि एक EMI पर पहली EMI पर आपके 2500 रुपए लगेंगे तो 2500 को जब आप 12 से multiply करेंगे तो 3000 हो जाएंगे तो यह 2500 रुपए आपके charges मतलब लगते रहेंगे सिफ आपका 1000 जो principal amount था उसकी date बढ़ा दी गई अब आपको clear हो गया होगा क्या यह funda है total जिसमें जिसमें moratorium के आपको facility मिलेगी उसमें इसी तरह से यह work करेगा अब काफी लोग यह comment आ रहे थे HDB से या ZS Money से किसी से भी moratorium की facility अगर ली है तो उसमें जो है उनका तो no cost था उनका तो कोई interest लगी नहीं रहा था तो अब उनको क्या करना होगा उनके कैसे charges लगेंगे देकिं यहां पर क्या हुआ यहां पर क्लियर कर दिया था कि हम जो है अगर आप मुराटोरियम की facility लेंगे जो आप अगर नो कोस्ट पर कोई प्रोडेक अगर आपने लिया या आपकी कोई भी एमाई चल रही है नो कोस्ट एमाई तो उसमें होता क्या है जैसे कि जिस मनी पर आपको पता ही होगा कि अगर लिया कि हम वो रिभान जो है आपका एंज पर आपको नो कोस्ट होगा बहुक्त करें करें रहे यहां पर अपी पूरा की कलियर हो गया है अब यहां पर HDB ने जो no cost TMI अगर लिए HDB ने किसी भी तरह कि अगर उनकी no cost TMI चल लिए कोई consumer loan पर क्योंकि HDB में no cost TMI आपको मिल जाती है तो यहां पर मैं clear कर दू उन्हीं ने कहीं पर mention नहीं किया है कि आप से जो है कितना जो है interest लगेगा क्या है इसका लेकिन यह आप समझ लिए कि इस पर minimum charges लगेंगे जो no cost you my आपकी होगी उस पर आपके minimum charges लगेंगे जब तक आपकी moratorium की facility चलती रहेगी तब तक आपकी minimum charges लगेंगे तो बस इसमें जादा charges हला कि no cost अगर EMI तो उस पर आपके जादा charges नहीं लगेंगे minimum charges लगेंगे लेकिन charges लगेंगे यह आप ना सोचें कि अगर no cost EMI तो आपको free में मिल जाएगी तो यह आपको free में कोई यह facility को लिएगा अगर आप EMI pay कर सकते हैं उस condition में हैं आप तो आप इसकी EMI को pay कर देगा कोई यह खास बहुत राहत भरी कोई news नहीं थी यह अगर आप जो है राहत भरी जब होती है चलो ठीक है कि जो है तीन महिने के लिए आप से टाल देते आप बिगार कोई charges ना लेते तब यह कोई राहत भरी थी अब अगर आप interest लेई रहें तो कोई राहत भरी इसमें नहीं है तो इसलिए जो है इसको एक राहत भरी नहीं कह सकते हैं बस यह कह सकते हैं कि जो है मजबूरी को देखते हुए नहीं थोड़ा time दे दिया है यकिन आप से interest ले रहे हैं तो दोस् झाल